पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी और बीजेपी के बीच दफ्तरों को कब्जाने की राजनीति जारी, दीदी ने रंगी भाजपा ऑफिस की दीवार। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और भाजपा के बीच का विवाद और गहरता जा रहा है। पश्चिम बंगाल की सत्ता पर काबिज टीएमसी, तृणमूल कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही पार्टियों की एक दूसरे पर अपने अपने ऑफिस को कब्जाने, तोड़फोड़ करने और हिंसा करने का आरोप लगा रही है। बीती 30 मई को उत्तर 24 परगना और नैहाटी इलाके में जाकर के ममता बनर्जी ने बीजेपी कार्यालय पर कब्जा किया और दीवार से भाजपा के कमल निशान को मिटाकर के अपने तृणमूल कांग्रेस का निशान पेंट करवा दिया है। आरोप यह है कि जिस दीवार पर ममता बनर्जी ने अपनी पार्टी के निशान बनवाए थे, वहां पर भाजपा के नवनिर्वाचित सांसद अर्जुन सिंह के समर्थकों ने कब्जा किया था। ममता बनर्जी ने यहां अपने आने के दौरान लोगों के जय श्री राम नारे भी लगाए, जिसके बाद ममता बनर्जी ने नारे लगाने वाले लोगों को बाहरी और बीजेपी समर्थक बताया। उन्होंने कहा कि ये आरोपी है और मुझे गाली दे रहे हैं, ये बंगाल के नहीं है। लोकसभा चुनाव 2019 में बीजेपी के उम्दा प्रदर्शन के बाद से बंगाल में टीएमसी के कई दफ्तरों पर भगवा रंग कर दिया गया था। खबरों में यह भी बताया जा रहा है कि टीएमसी ने कई कार्यकर्ताओं को प्रॉपर्टी की बीजेपी यूनिट में भी बदल दिया गया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, एनएसए अजीत डोभाल को सरकार ने दिया कैबिनेट रैंक, अगले पांच वर्ष के लिए हुए नियुक्त। जी हां दोस्तों, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल को भारत सरकार ने कैबिनेट का दर्जा दिया है। इसके साथ ही अजीत डोभाल को अगले पांच वर्ष के लिए नियुक्त किया गया है। भारत सरकार ने अजीत डोभाल को यह जिम्मेदारी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के उनके रिकॉर्ड को देखते हुए दिया है। आपको बता दें कि उरी और पुलवामा में हुए हमलों के बाद भारतीय सेना के द्वारा की गई सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक की योजना के पीछे अजीत डोभाल की रणनीति मानी जाती है। आपको बता दें कि पाकिस्तान समर्थित जैश ए मोहम्मद ने के आतंकवादी ने फरवरी में सीआरपीएफ जवानों को निशाना बनाते हुए एक फिदायीन हमला किया था, जिसमें देश के 40 जवान शहीद हुए थे। इसके बाद भारतीय वायुसेना ने पाकिस्तान के आतंकी ठिकानों पर एयर स्ट्राइक भी की थी। बताया जाता है कि इस हमले में जैश को भारी नुकसान पहुंचा था और कई आतंकी भी मारे गए थे। इससे पहले सितंबर 2018 में भी भारतीय सेना ने पाकिस्तानी सेना में सर्जिकल स्ट्राइक भी की। खास बात यह है कि इन दोनों ही ऑपरेशन में भारतीय सेना की कोई क्षति नहीं पहुंची थी। आतंकवादियों के ऊपर इन दोनों ही अटैक की सफलता का श्रेय अजीत डोभाल के फुल प्रूफ प्लान को ही जाता है। गौरतलब बात यह है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल के बेटे शौर्य डोभाल को कुछ महीने पहले ही जेडी श्रेणी की सुरक्षा दी गई थी। अधिकारियों ने बताया है कि उन्हें संभावित खतरों को देखते हुए जेड श्रेणी की सुरक्षा दी गई थी। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, नीतीश कुमार फिर देंगे धोखा, तैयार रहना, पुराने साथी ने बीजेपी को चेताया। जी हां दोस्तों, आरएलएसपी उपाध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने बीजेपी को चेताया है और उन्होंने भगवा पार्टी से कहा है कि नीतीश कुमार विश्वासघात करेंगे और उसे धोखा नंबर दो देने की तैयारी कर रहे हैं। उन्होंने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा है कि मैं बीजेपी के लोगों को बताना चाहता हूं कि नीतीश कुमार जनमत का अपमान करने के लिए जाने जाते हैं। लोगों के फैसले और गठबंधन के सहयोगियों को धोखा देना उनकी पुरानी आदत है।
बीजेपी को धोखा देना नंबर दो के लिए तैयार रहना। कुशवाहा ने कहा है कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसको नीतीश कुमार ठगा नहीं। उन्होंने कहा है कि जल्द ही यह मुहावरा सच हो जाएगा और बीजेपी को चौकन्ना रहना चाहिए। कुशवाहा ने कहा है कि संपन्न हुए लोकसभा चुनाव में पार्टी के बैठक के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने 3 जून 2013 को जब बीजेपी ने narendra modi को 2014 लोकसभा चुनाव के लिए प्रचार समिति का चेयरमैन बनाया था तो नीतीश कुमार की पार्टी उनसे अलग हुई थी और बाद में राजग और कांग्रेस के साथ मिलकर के बिहार में महागठबंधन बनाया था। यह महागठबंधन पिछले विधानसभा चुनाव में जीती भी थी। हालांकि जुलाई 2017 में कुमार ने महागठबंधन में हाथ खींच ली और कुछ ही घंटे के बाद बीजेपी के नेता जो नीतीश कुमार से संपर्क में आ गए और बीजेपी जेडीयू मिलकर के सरकार बना लिया। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि पार्टी और महागठबंधन को लोगों से लोकसभा चुनाव में क्यों नकार दिया। उन्होंने कहा है कि बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व ने देश को लोगों को गुमराह किया है। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और दोस्तों इसी तरीके के लेटेस्ट न्यूज अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि इसी तरीके के लेटेस्ट न्यूज अपडेट आप तक समय से पहुंच सके और दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अपने शेयर भी कर सके। जी हाँ दोस्तों, तो अगली बड़ी खबर, इसराइल ने सीरिया पर किया एयर स्ट्राइक, एयरबेस को बनाया निशान, पांच लोगों की मौत। जी हाँ दोस्तों, सीरिया ने इसराइल पर एयर स्ट्राइक करने का आरोप लगा है। सीरिया का आरोप है कि इसराइल के उसके होम्स प्रांत में एक एयरबेस को निशाना बनाया गया है। 24 घंटे के अंदर यह दूसरा ऐसा हमला है। हालांकि सीरिया ने हवाई प्रणाली के इसराइल को एक हमले को नाकाम कर दिया है और टी फोर एयरबेस को निशाना बना करके दागे गए दो रॉकेट को मार भी गिराया है। एक सीरियाई जवान की मौत होगी जबकि दो अन्य घायल बताए जा रहे हैं। ब्रिटेन के सीरियाई ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स ने बताया है कि सीरिया में एक सैनिक समेत पांच लोगों की मौत हो गई है और उन्होंने कहा है कि हमले में रॉकेट डिपो को भी नष्ट कर दिया गया है। निगरानी संस्था में कहा गया है कि सीरियाई सेना के अलावा एयरबेस पर ईरान लड़ाके और हिजबुल के अर्धसैनिक बल भी मौजूद थे। यह हमला इजरायल के सीरिया में हमले करने के बाद स्वीकार करने के कुछ घंटे बाद हुआ है। इजरायल ने कहा है कि उससे पड़ोसी देशों के रॉकेट दागे जाने के बजाय हमला किया है। संस्था ने कहा है कि राजधानी के दक्षिण में हुए हमले में सीरियाई सैनिक के विदेशी लड़ाकों समेत 10 लोग मारे गए हैं। इजरायल के और ईरान की हिजबुल और ठिकानों को भी नष्ट करने पर नाकाम हुआ है। सीरिया पर सैनिक हवाई हमले किए गए हैं। आपको बता दें कि इजरायल कहता है कि वह अपने कट्टर दुश्मन ईरान को सीरिया के सैन्य रूप में घुसने को रोकने के लिए दृढ़ है। सीरिया ने इराक समर्थित राष्ट्रपति बशर उल असद आठ साल की लड़ाई के बावजूद पद पर बने हुए हैं। इस लड़ाई में अब तक तीन लाख सत्तर हजार लोगों की मौत हो चुकी है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा गठबंधन, करेंगे समीक्षा। जी हां दोस्तों, यूपी नेताओं के साथ लोकसभा चुनाव में नतीजों की समीक्षा करते हुए बहुजन समाजवादी पार्टी अध्यक्ष मायावती ने बड़ा बयान दिया है। मायावती ने कहा है कि गठबंधन में चुनाव की अपेक्षा परिणाम नहीं मिले हैं, लिहाजा अब गठबंधन की समीक्षा की जाएगी। बीएसपी प्रमुख मायावती ने दिल्ली में चुनावी हार की समीक्षा की है। 2019 लोकसभा चुनाव में बीएसपी को संतोषजनक सीट न मिलने और कुछ प्रदेशों में करारी हार को लेकर के मायावती ने पार्टी कार्यकर्ताओं के अखिल भारतीय स्तर पर मीटिंग बुलाई थी। यूपी में सभी बसपा सांसदों और जिलाध्यक्षों के साथ बैठक में मायावती ने कहा है कि पार्टी सभी विधानसभा उपचुनाव में लड़ेगी और अब 50 फीसदी वोट पर लक्ष्य लेकर के राजनीति करेगी। मायावती ने ईवीएम में धांधली का भी आरोप लगा है। बैठक से पहले उत्तर प्रदेश के श्रीवास्तव के नवनिर्वाचित बसपा सांसद राम शिरोमणि वर्मा ने ईवीएम घोटाले का भी आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि लंबे पैमाने पर घोटाला हुआ है। हम लोग पहले से कह रहे हैं कि बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए, जिसे न तो चुनाव आयोग माना और न ही सरकार मान रही है। हम चाहते हैं कि बैलेट पेपर से चुनाव कराया जाए जो निष्पक्ष हो। बहन जी भी जो दिशा निर्देश देगी हम उसका पालन करेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भारत ने मांगे थे काले धन रखने वालों के नाम, स्विस बैंक ने अब तक जारी किया यह पंद्रह नाम। जी हाँ दोस्तों, स्विट्जरलैंड ने स्विस बैंक में संदिग्ध धन रखने वाले भारतीय खाताधारों पर कार्रवाई करने के लिए भारत के साथ संबंधित सूचना साझा करने की प्रक्रिया तेज कर दी है। इस संबंध में स्विट्जरलैंड के अधिकारियों के नया नाम सार्वजनिक नोटिस पोतलूरी राजा और मोहन राव के नाम जारी किया गया है। इससे पहले पिछले माह ऐसे चौदह लोगों के बारे में सूचना साझा करने से पहले उसको नोटिस जारी किए गए थे। नियमों के तहत इस तरीके के नोटिस उन्हें अपने खाते के बारे में भारत सरकार को जानकारी देने के खिलाफ अपील करने का एक अंतिम मौका देने के लिए जारी किए गए थे। अधिकारियों के अनुसार आने वाले सप्ताह में इन इस तरीके के नोटिस जारी किए जा सकते हैं। भारत ने स्विस बैंक में संदिग्ध काला धन रखने वाले भारतीयों की जानकारियां स्विट्जरलैंड सरकार से मांगी थी। राव ने यह नोटिस में 28 मई को जारी किया गया था और उन्हें अपील करने के लिए 10 दिन का भी समय दिया गया है। इससे पहले 21 मई को 11 लोगों को नोटिस दिया गया था। स्विट्जरलैंड के संघीय कर विभाग के नोटिस में राव को जन्मदिन 15 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन और उनके भारतीय पता के अलावा कोई अन्य जानकारी का खुलासा नहीं किया गया है। हालांकि अधिकारियों का कहना है कि राव दूरसंचार समेत दक्षिण भारत के कई तरह के कारोबार में शामिल हैं। स्विट्जरलैंड उनके बैंकों में खाते रखने वाले ग्राहकों की गोपनीयता बनाए रखने के लिए एक बड़े वैश्विक वित्तीय केंद्र के रूप में जानना चाहता है, लेकिन कर चोरी के मामले में वैश्विक स्तर पर समझौते के दौरान गोपनीयता की यह दीवार अब रही है। आपको बता दें कि खाता धारकों की सूचनाओं को साझा करने को लेकर के भारत सरकार के साथ उन्होंने समझौता किया है। अन्य देशों के साथ भी ऐसे समझौते किए गए हैं। स्विस बैंक ने विदेशी उपभोक्ताओं की सूचना साझा करने के लिए संबंधित स्विट्जरलैंड के कर विभाग के नोटिसों के अनुसार स्विट्जरलैंड में हालिया समय में कुछ देशों के साथ सूचना साझा करने की प्रक्रिया तेज कर दी है। पिछले सप्ताह के दौरान भारत से संबंधित मामलों को और अधिक तेजी आई है। विभाग नोटिस का गठन प्रकाशन करते समय व्यक्ति का नाम संक्षिप्त कर देता है, पर इसमें दो भारतीयों का नाम पूरा बताया गया है। इसमें मई उन्नीस सौ उनचास में पैदा हुए कृष्ण भगवान रामचंद्र और सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर में पैदा हुए कल्पेश हर्षक किनारिया वाला शामिल हैं।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, जगन रेड्डी ने बदला पूर्व सीएम नायडू का फैसला, अब आंध्र प्रदेश में जा सकती है सीबीआई। जी हाँ दोस्तों, आंध्र प्रदेश के नए और युवा मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने राज्य में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई की एंट्री पर लगी रोक हटा दी है। पिछली सरकार के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने राज्य में सीबीआई और ईडी के आने पर रोक लगा दी गई थी। चंद्रबाबू नायडू ने आरोप लगाया था कि मोदी सरकार एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रही है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के विजय साई रेड्डी ने कहा है कि चंद्रबाबू नायडू ने सीबीआई पर रोक लगा दी गई थी और उन्हें आयकर विभाग में छापे का भी डर था और ईडी के सवालों को भी वो घबराते थे, लेकिन हमें ऐसा करने में कोई डर नहीं है। अब जगमोहन ने सीबीआई पर लगी रोक को हटा दिया है।